सलाम, नमस्कार, आदाब। मैं मोहम्मद SHABIB ALAM, आप देख रहे हैं NAWA E BENGAL NEWS। आज हम बात करेंगे रिषरा म्युनिसिपैलिटी के 11 नंबर, नंबर वार्ड से बीजेपी के प्रार्थी शशि झा से।
सिंह झा मेरा नाम है।
जी शुक्रिया। आप 11 नंबर वार्ड से इस दफ़ा इंतखाबी मैदान में उतरी हैं। आपसे पहली तरफ बताएं कि जो माहौल चल रहा है, जैसा कि चार कॉरपोरेशन का जो रिजल्ट आ चुका है, इस तरह से कैसे अपने आप को अपने वार्ड में पा रही हैं?
देखिए, चार जो रिज़ल्ट आज आप जिस जिसका बात कर रहे हैं, वहाँ पे सभी को मालूम है किस तरह से धोखाधड़ी हुआ है, किस तरह से बूथ दखल हुआ है, किस तरह से लोगों को डराया धमकाया गया है। परंतु रिषरा बहुत ही एक शांत जगह है, बहुत ही शांत प्रिय जगह है। ग्यारह नंबर वार्ड भी बहुत शांत जगह है और यहाँ इस प्रकार मुझे उम्मीद नहीं है कि इस प्रकार का इस तरह से कुछ यहाँ पे होगा, और अगर इस प्रकार का कुछ भी यहाँ पे होगा तो उसके लिए हम हर प्रकार से तैयार हैं। यहाँ की जनता इस चीज़ को स्वीकार नहीं करेगी कि यहाँ पे लोग बूथ दखल करें और इस प्रकार का कोई भी काम यहाँ पे हो।
आपके वार्ड में से किस तरह का मसला है, कौन ऐसा काम नहीं हो पाया है जिसको लेकर आप सामने जाएंगी?
देखिए, यहाँ पे बहुत सारा मुद्दा है जिसको लेकर के लोग असंतुष्ट हैं, हमारे वार्ड के लोग। जैसे कि यहाँ का सबसे बड़ा दो चार मुद्दा है जिसमें कि एक है यहाँ जल जमाव की समस्या। यहाँ जल जमाव का समस्या बहुत सालों से चला आ रहा है। यहाँ पे अगर आधा घंटा बारिश होता है तो लोगों के घरों में जल घुस जाता है और यहाँ पे लोगों को यातायात में बहुत असुविधा होता है। इसके अलावा महिलाओं को विशेष करके, महिलाओं के संग तो बहुत ही ज़्यादा, मतलब असुविधा है कि पानी घुटना तक जमा हुआ रहता है और उसमें महिलाओं को जाना आना पड़ता है, क्योंकि यहाँ पे सही तरीके से साफ सफाई का कोई भी व्यवस्था नहीं है। यहाँ आप भीतर के तरफ, हमारे ग्यारह नंबर वार्ड में जब भीतर की तरफ अंदर के तरफ जाएंगे तो वहाँ की जो परिस्थिति है, जिस प्रकार से गंदगी चारों तरफ फैला हुआ है, नाला गंदा है। अब आप आज इलेक्शन है और मैं आपको बताऊं कि पाँच साल जिनका सुध आप नहीं लेते हैं, पाँच साल तक जहाँ किसी प्रकार का कोई काम नहीं होता वहाँ रातों रात काम होना चालू हो जाता है। तो ये परिस्थिति है। मैं कहूँगी कि जनता सब कुछ जानती है और जनता इसका उपयुक्त जवाब वोट के माध्यम से देगी, चाहे वो जो भी हो, उनका जवाब वोट के माध्यम से मिलेगा।
तो आपके कहने का मतलब कि म्यूनसिपैलिटी जिनके कब्जे में है आज है, उनके काम से संतुष्ट नहीं है।
जनता से उनका परामर्श लीजिए, पूछने की कोशिश कीजिए उनसे। हो सकता है कि बहुत आदमी खुल के सामने ना भी आए, परंतु आपको पता चल जाएगा कि यहाँ की क्या परिस्थिति है। यहाँ एक पार्क है, जिस पार्क में कि हम लोग खेल के छोटे से बड़े हुए हैं। आज उस पार्क का आज बच्चे या बुजुर्ग कहाँ अपना समय व्यतीत करेंगे? ये बच्चों के भविष्य का प्रश्न है कि एक बच्चा, हम भी जानते हैं कि हमारे समाज में बच्चों को खेलने कूदने के लिए हम लोग प्रोत्साहित करते हैं। वहाँ आज पिछले इतने साल से पार्क बंद पड़ा है। अफरा तफरी में अभी पार्क चालू हुआ है, लेकिन आप जाके देखिए उस पार्क की क्या परिस्थिति है। हमारे यहाँ एक हॉस्पिटल था, जिस हॉस्पिटल में कि पूरे रिशरा के और रिशरा के आसपास का जो जगह है वहाँ से भी लोग आते थे और अपना उपचार करवाते थे इसमें। माने ये बहुत बड़ा हॉस्पिटल था और बहुत ही मतलब बढ़िया, जो कि आज पिछले बहुत सालों से बंद पड़ा है। पिछले विधानसभा के समय अफरा तफरी में बिल्डिंग बना, चालू किया गया हॉस्पिटल को, लेकिन आज का ये परिस्थिति है कि अभी भी अगर किसी के संग कोई इमरजेंसी होता है तो उसको बाहर भागना पड़ता है, क्योंकि यहाँ पे किसी प्रकार की कोई व्यवस्था नहीं।
महिलाओं पर जो महिलाओं को जो सुविधा स्वास्थ्य साथी या लक्ष्मी भंडार के तौर पर कोई स्टेट गवर्नमेंट दे रही है, ऐसे में आज अपने वार्ड की महिला किस तरह से आपके साथ हैं, इस बारे में कुछ बताएंगे?
सुनिए, ये सब चुनाव के समय का प्रलोभन है। ये सब आ, आप जाइए, आप एक एक घर में जब जाइएगा, हम तो जा रहे हैं, सबसे बात कर रहे हैं, दिखावा ज़्यादा है, वास्तविकता कम है। आप अगर वास्तविक वास्तविकता में लोगों के पास जाइएगा तो आपको पता चलेगा कि किसको क्या कितना मिला है और कितना नहीं मिला है। और जनता जो है ये बहुत समझदार है कि आज हम दस साल से या उससे भी ज़्यादा समय से मान लीजिए सरकार यहाँ पे है, लोगों को रोजगार कैसे मिले, काम कैसे मिले, इस मुद्दे को छोड़ के हम लोगों को कुछ धनराशि का सहायता उपलब्ध करवा रहे हैं। लेकिन पब्लिक क्या चाहती है? पब्लिक स्वाभिमानी है, वो आत्म स्वावलंबी होना चाहती है, वो अपने पाँव पे खड़ा होना चाहती है, उनको काम चाहिए, उनको रोजगार चाहिए, उनको फ्री में मुफ्त में कुछ नहीं चाहिए, और जो कि सही तरीके से सबको मिल भी नहीं रहा है। कुछ गिने चुने लोगों को मिल रहा है, बाकी किसी को नहीं मिल रहा है।
इस चैनल के माध्यम से अपने वोटरों को एक खासा मैसेज कौन सा देने वाली हैं?
मैं अपने सभी ग्यारह नंबर वार्ड के रिशरा के सभी वासी से कहना चाहूँगी कि ये जो वार्ड काउंसिलर का चुनाव है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण चुनाव है। इसमें आपको अपने आने वाले आगामी पाँच साल कौन ऐसा व्यक्ति है जो आपके पास रहेगा, आपके साथ रहेगा, समय असमय हर परिस्थिति में आपका काम करेगा। ऐसे व्यक्तियों को, व्यक्ति को चुन के आप लाएं, ऐसे व्यक्ति को आप यहाँ का काउंसिलर बनाएं जो कि निस्वार्थ भाव से बिना किसी लोभ लालच के जनसाधारण का काम करे और उनके बीच रहे, उनकी सहायता करे हर प्रकार से। यही मेरा यहाँ के पब्लिक को कहना है कि आप जनता जनार्दन हैं और फैसला आपको लेना है, फैसला जनता के हाथ में है। जनता जिसे चाहेगी उसे आशीर्वाद देंगी और उसे यहाँ का काउंसिलर बनाएंगी।